हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके सीखेंगे कि For Loop के साथ काम कैसे करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, चलिए सॉल्व करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, write a program to print one to seventeen natural number using for loop. तो हमें For Loop का यूज़ करके एक से लेके सेवनटीन तक के नंबर्स को डिस्प्ले करना है। तो हमें इसके लिए For Loop चलाना पड़ेगा। जिसको भी For Loop के बारे में प्रॉब्लम है, उसको नहीं पता है कि For Loop कैसे काम करता है, तो मैंने एक वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक है, जहां पर मैंने बताया है कि For Loop कैसे काम करता है, उसका सिंटैक्स क्या होता है। तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लें ताकि इन क्वेश्चंस को समझने में आपको बहुत ही आसानी हो। ओके, तो चलिए पहला क्वेश्चन करते हैं। तो पहला क्वेश्चन करने के लिए हमें एक लूप चलाना पड़ेगा, फॉर आई इन रेंज। ब्रैकेट में हमें देना पड़ेगा कि हमें अपना लूप कहाँ से कहाँ तक चलाना है। तो हमें काउंटिंग प्रिंट करनी है वन टू सेवनटीन, तो उसको देखते हुए हम लूप चलाएंगे वन टू एटीन। हमें एक एक्स्ट्रा लूप चलाना पड़ता है, क्यों? क्योंकि For Loop यहाँ पर एक कम तक चलता है। तो हम यहाँ पर कॉलन साइन लगाएंगे और हमें प्रिंट करना है, तो हम करेंगे प्रिंट, ब्रैकेट में लिखेंगे आई, क्योंकि ये सारी वैल्यू हमें आई से मिल जाएंगी, क्योंकि आई की वैल्यू वन बाई वन पहले वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव होके पहुँचेगी यहाँ पे। तो ये जब लूप चलेगा तो आई के थ्रू वन से लेके सेवनटीन तक की काउंटिंग को वो प्रिंट कर देगा। अगर आपने For Loop को नहीं समझा है तो प्लीज़ आप वीडियो को ज़रूर एक बार देख लें, तो आपको बहुत क्लियरिटी आ जाएगी, फिर आपको बिल्कुल भी डाउट्स नहीं होंगे कि ये लूप कैसे चलता है और कैसे काम करता है, और हमने यहाँ पर जो भी जैसे भी किया है वो क्यों किया है, इन सभी के रीज़न आपको पता लग जाएंगे। तो प्लीज़ आप ज़रूर देखें। ओके, चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। तो यहाँ पर ये हमने I in range one comma eighteen कर दिया और प्रिंट में आई कर दिया, तो ये जो प्रोग्राम है अभी एक से लेके सेवनटीन तक के नंबर्स को डिस्प्ले कर देगा। चलिए हम इसको रन करते हैं। तो रन करने के लिए हमने एफ फाइव प्रेस किया और जैसे हम एंटर करेंगे तो देखेंगे कि यहाँ पर वन से लेके सेवनटीन तक के सारे नेचुरल नंबर डिस्प्ले हो चुके हैं। अगर आप चाहते हो कि ये सारे सेवनटीन नंबर्स जो आए हैं वो एक ही लाइन में आएँ, तो उसके लिए हम यहाँ पर जो प्रिंट फंक्शन है उसमें थोड़ी सी एडिटिंग करने की ज़रूरत है। हम यहाँ पे आई के बगल में कॉमा लगा के लिखेंगे एंड इक्वल, और इसमें हम डबल कोट्स के अंदर थोड़ा सा स्पेस देंगे ताकि आउटपुट में हर नंबर्स के बीच में थोड़ा सा स्पेस दिखाई दे। तो हम लोग इसको रन करेंगे फिर से, एफ फाइव प्रेस किया तो हम देखेंगे कि हमारे सेवनटीन नेचुरल नंबर्स एक ही लाइन में डिस्प्ले हो रहे हैं और थोड़ा स्पेस के साथ, क्योंकि हमने वहाँ पर स्पेस दिया है। अगर आप यहाँ पर कॉमा देते हो, जैसे कि हम यहाँ पर कॉमा देते हैं इस तरीके से, तो हम देखेंगे कि हमारा जो आंसर है वो अब एक ही लाइन में आ रहा है, लेकिन बीच में कॉमा लगा है, अब की बार स्पेस नहीं होगा। तो हम एफ आई प्रेस करेंगे और जैसे ही एंटर करेंगे तो हम देखेंगे यहाँ पर सेवनटीन नेचुरल नंबर डिस्प्ले हो गए जिसके बीच में कॉमा लगा है। तो इस तरीके से आप एंड इक्वल का यूज़ करके प्रिंट को लाइन चेंज होने से रोक सकते हो, और एंड इक्वल के बाद जो डबल कोट्स में आप यहाँ पर देते हो वो उन दो तीन चार सभी वैल्यूज़ के बीच में वो साइन यूज़ हो जाता है। अगर आप कुछ नहीं देते हो तो कोई स्पेस भी नहीं आएगा, अगर आपने यहाँ पे स्पेस दिया तो स्पेस आएगा। तो जैसा भी आपको अच्छा लगता है या जैसा क्वेश्चन में पूछा गया है वैसा आप वहाँ पे फॉलो करोगे। तो इस तरीके से हमने देखा कि हमारा जो पहला प्रोग्राम है प्रॉपर तरीके से आउटपुट कर गया, इसका रन हो गया और हमारा आंसर भी हमें मिल गया। चलिए चलते हैं दूसरे क्वेश्चन में कि दूसरे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर टू में लिखा है write a program to print natural numbers from twenty to one using for loop. तो इसमें बोल रहा है कि आपको नेचुरल नंबर डिस्प्ले करने हैं ट्वेंटी से लेके वन तक, यानी कि हमें रिवर्स काउंटिंग प्रिंट करनी है बीस से लेके एक तक। तो इस काम को हम कैसे करेंगे ज़रा देखते हैं। तो इस काम को करने के लिए भी हमें For Loop यूज़ करना है, क्योंकि ये सारे प्रोग्राम हम For Loop से बनाने वाले हैं। तो हम लोग लिखेंगे फॉर ब्रैकेट फॉर, उसके बाद आई इन रेंज। इसके ब्रैकेट में हमें लिखना होगा रेंज की हमें कहाँ से कहाँ तक लूप को चलाना है। अब की बार हमें रिवर्स लूप चलाना है, यानी कि हमारा स्टार्टिंग है ट्वेंटी और एंडिंग है वन। तो अगर हमने यहाँ पर वन लिखा तो ये टू तक लूप चलाएगा, क्योंकि एक कम चलाता है। तो हमें पूरा वन तक जाने के लिए हम यहाँ पर ज़ीरो फॉलो करेंगे ताकि ये वन तक चले और ट्वेंटी से वन तक की काउंटिंग को डिस्प्ले कर सके। ओके, अब हमें क्या करना है, इसको रिवर्स लूप चलाना है। तो जब भी हम For Loop को रिवर्स में चलाते हैं तो हमें एक एक्स्ट्रा एक्टिविटी करनी पड़ती है। यहाँ पर कॉमा लगा के माइनस वन लिखना पड़ता है, जिसकी वजह से वो रिवर्स लूप को चला सके। तो हम ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और यहाँ पे कॉलन साइन यूज़ करेंगे। हमें वैल्यू चाहिए है ट्वेंटी, नाइनटीन, एटीन, सेवनटीन, यानी कि रिवर्स काउंटिंग। तो हमने देखा कि आई वाला जो वेरिएबल है इसके पास अपने आप से ट्वेंटी, नाइनटीन, एटीन, सेवनटीन, सिक्सटीन जाएगा। ये क्यों जाएगा ये मैंने आपको बताया था For Loop वाले वीडियो में, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ पर आप उस For Loop वाले वीडियो को देख लीजिए ताकि आपको क्लियरिटी आ जाएगी For Loop पूरी तरीके से काम कैसे करता है, तो आपको इसको समझने में और ज़्यादा आसानी होगी। तो हम लोग यहाँ पे प्रिंट लिखेंगे, क्योंकि हमें रिवर्स काउंटिंग प्रिंट करनी है, तो हमें एक ऐसा वेरिएबल प्रिंट करना पड़ेगा जिसके पास पहले ट्वेंटी, फिर नाइनटीन, फिर एटीन, फिर सेवनटीन आ रहा हो। तो हमारे लूप के चलते हम इस इतने से प्रोग्राम में हमें दिख रहा है कि आई नाम का एक वेरिएबल है जिसके पास ट्वेंटी, नाइनटीन, एटीन, सेवनटीन, सिक्सटीन जाने वाला है। तो हम यहाँ पर प्रिंट के अंदर आई को यूज़ करेंगे कुछ इस तरीके से, और हम देखेंगे कि हमारा जो आउटपुट है अभी वो ट्वेंटी से लेके वन तक रिवर्स काउंटिंग प्रिंट करने के लिए तैयार है। तो इसको हम रन करते हैं, हमने एफ आई प्रेस किया, ओके करेंगे। जैसे हम प्रिंट करेंगे तो हम देखेंगे कि यहाँ पे ट्वेंटी से लेके वन तक की रिवर्स काउंटिंग डिस्प्ले हो गई है। अगर आप एक ही लाइन में प्रिंटिंग करना चाहते हो तो मैंने आपको जस्ट बताया था, हम यहाँ पर कॉमा लगा के एंड इक्वल यूज़ करेंगे और डबल कोट्स में थोड़ा सा स्पेस देंगे ताकि रन टाइम पे स्पेस आ सके। तो हम इसको रन कराएंगे तो हम देखेंगे कि हमारी रिवर्स काउंटिंग है वो एक ही लाइन में ट्वेंटी से लेके वन तक डिस्प्ले हो गई है। तो कुछ इस तरीके से हमारा दूसरा क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, ट्वेंटी से लेके वन तक की रिवर्स काउंटिंग डिस्प्ले हो गई है। तो आशा करता हूँ इतना समझ में आपको आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में लिखा हुआ है program to print even natural numbers between two and forty using for loop. इसमें बोल रहा है कि आपको नेचुरल नंबर डिस्प्ले करने हैं दो से लेकर चालीस तक। तो ये काम हम कैसे करेंगे इसको समझते हैं।
तो इस क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि टू से लेके फोर्टी तक के आपको इवन नेचुरल नंबर डिस्प्ले करने हैं। तो यहाँ से हमें एक बात तो समझ में आती है कि हमें एक लूप चलाना पड़ेगा जो ट्वेंटी से लेके फोर्टी तक जाता हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे फॉर आई इन रेंज। तो हमने लिखा आई इन रेंज और हम ब्रैकेट में रेंज लिखेंगे कि हमें लूप कहाँ से कहाँ तक चलाना है। तो हमें लूप चलाना है ट्वेंटी से लेके फोर्टी तक। तो आपको पता है कि हम लोग एक एक्स्ट्रा लूप चलाते हैं, तो हमने लिख दिया टू से लेके फोर्टी वन तक और यहाँ पे लगा दिया कॉलन साइन। अब हमने किया एंटर। तो हमें चाहिए टू, फिर फोर, फिर सिक्स, फिर एट, क्योंकि इवन वो होते हैं जो टू से डिविजिबल हों, जिनको हम हिंदी में सम बोलते हैं, सम वैल्यूज़ यानी कि सम नंबर। तो टू, फोर, सिक्स, एट ये सारे इवन वैल्यूज़ हैं क्योंकि ये टू से डिविजिबल हैं। तो हमारे पास इस प्रोग्राम को बनाने के दो तरीके हैं। पहला तरीका ये है कि हमें सबसे पहले टू चाहिए, फिर फोर चाहिए, फिर सिक्स चाहिए। यानी कि अगर हम अभी हम अपने लूप को देखें तो हमारे पास जो आई नाम का वेरिएबल है उसके पास पहले टू आएगा, फिर थ्री आएगा, फिर फोर आएगा, फिर फाइव आएगा, इस तरीके से सारी वैल्यूज़ आने वाली हैं। तो अगर हमने अभी प्रिंट के ब्रैकेट में आई कराया तो इससे क्या होगा कि ये टू से लेके फोर्टी तक के नंबर्स को डिस्प्ले करेगा, पर हमें ये नहीं चाहिए, हमें ट्वेंटी से लेके फोर्टी तक के सिर्फ इवन चाहिए। तो ऐसा करने के लिए अगर कुछ ऐसा हो जाए कि ये लूप का वेरिएबल आई में दो, तीन, चार, पाँच, छः सारी वैल्यू कंटिन्यूसली दे रहा है, तो अगर कुछ ऐसा हो जाए कि ये जो लूप है वो आई को पहले टू दे, फिर फोर दे, फिर सिक्स दे, फिर एट दे, फिर टेन दे, तो हमारा काम आसान हो जाए। तो ऐसा करने के लिए आपको बताया गया था, For Loop का जब सिखाया गया था तो उसमें आपको बताया गया था कि ये जो लूप है हम यहाँ पर एक स्टेप वैल्यू को ऐड कर सकते हैं जिससे वो उतनी गैपिंग मेंटेन करके आगे बढ़ेगा। तो अभी हमें जो गैपिंग मेंटेन करनी है वो टू की है, तो हम यहाँ पर लिख देंगे टू। अब अगर हम इस प्रोग्राम को रन कराएं तो हमारा जो आंसर आएगा वो टू से लेके फोर्टी तक के सारे इवन नंबर्स डिस्प्ले करेगा। तो हम लोग एफ फाइव प्रेस करेंगे और जैसे ही हम एंटर करेंगे तो हम देखेंगे कि यहाँ पे दो से लेके चालीस तक के सारे इवन वैल्यूज़ डिस्प्ले हो गई। तो इस तरीके से हम दो से लेके चालीस तक के सारे इवन नंबर्स को डिस्प्ले करा सकते हैं। इसका दूसरा तरीका क्या हो सकता है, चलिए उसको सीखते हैं। तो नॉर्मली जैसे कि हम लूप चलाते हैं दो से लेके फोर्टी वन, टू से लेके फोर्टी वन तो हमने ऐसे चला दिया। अगर हमने अभी इसको प्रोग्राम को रन कराया तो वो टू से लेके फोर्टी तक की सारी वैल्यूज़ को डिस्प्ले करेगा, लेकिन हमें तो सिर्फ इवन चाहिए। तो हमारे पास एक तरीका है। अभी जो ये प्रिंट है वो क्या कर रहा है, लूप के अंदर बार बार आके और प्रिंट आई क्या करेगा, आई की वैल्यू को डिस्प्ले करेगा, जिसके चलते सारी वैल्यू डिस्प्ले हो जाएंगी टू थ्री फोर, यानी कि इवन के साथ साथ ऑड वैल्यू भी डिस्प्ले होंगी। तो हम इस प्रिंट को कंट्रोल करेंगे। हमने इस प्रिंट से कहा कि तुम बार बार प्रिंट करते हो, तुम बार बार प्रिंट ना हो के तभी प्रिंट हो जब आई की वैल्यू इवन हो, यानी कि एक कंडीशन आ रही है कि यदि आई इवन है तो ही ये प्रिंट आई चले, जब आई इवन ना हो तो ये प्रिंट आई ना चले। तो इस चीज़ को लिखने के लिए Python लैंग्वेज में एक इफ़ स्टेटमेंट दिया गया है जिसमें हम लोग कंडीशन लगा के स्टेटमेंट्स को कंट्रोल कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर इफ़ लगाएंगे और उसमें एक कंडीशन लगा देंगे कि यदि आई, यानी कि जब आई टू से डिविजिबल हो तो मॉडुलस टू इक्वल इक्वल ज़ीरो। हमने यहाँ पर मॉडुलस का साइन इसलिए लगाया क्योंकि जब भी कोई नंबर किसी नंबर से कम्प्लीटली डिविजिबल होता है तो उसका जो रिमाइंडर होता है वो ज़ीरो होता है। तो अगर वो नंबर टू से कम्प्लीटली डिविजिबल होगा तो उसका रिमाइंडर ज़ीरो होगा। इसलिए हमने कंडीशन में रखा है कि आई को टू से डिवाइड किया जाए और उसका रिमाइंडर अगर ज़ीरो के इक्वल आता है तो वो नंबर इवन होता है। उसके बाद हमने यहाँ पे कॉलन साइन लगाया, हम एंटर करेंगे तो हमें इस प्रिंट को इफ़ के इंडेंटेशन में रखना पड़ेगा कुछ इस तरीके से। तो अब ये लूप तो हर बार चलेगा टू के लिए, थ्री के लिए, फोर के लिए, फाइव के लिए, सिक्स के लिए, लेकिन ये जो कंडीशन है वो हर बार ट्रू नहीं होगी, वो कभी होगी कभी नहीं होगी। यानी कि जैसे कि टू के लिए होगी, फिर थ्री के लिए नहीं होगी, फिर फोर के लिए नहीं होगी, क्यों फोर के लिए होगी, फिर फाइव के लिए नहीं होगी। क्यों? क्योंकि जो जो टू से डिविजिबल हैं सिर्फ उनके लिए ही कंडीशन ट्रू होगी, और जब उनके लिए कंडीशन ट्रू होगी तो प्रिंट आई अपनी वैल्यू को प्रिंट करेगा। तो ये जो प्रिंट स्टेटमेंट है अब वो लूप के चलते हर बार वैल्यू प्रिंट नहीं करेगा, वो सिर्फ तभी प्रिंटिंग करेगा जब आई की वैल्यू इवन हो। तो अगर हम इस प्रोग्राम को रन करेंगे तो हम देखेंगे कि हमें अभी भी दो से लेकर चालीस तक के सारे इवन डिस्प्ले हो रहे हैं और ऑड वैल्यू डिस्प्ले नहीं हो रही हैं। तो हम इस तरीके से सारे इवन नंबर्स को डिस्प्ले कर सकते हैं एक कंडीशन लगा के। आपको ये तरीका सीखना भी ज़रूरी है क्योंकि आगे जो कठिन प्रोग्राम्स होते हैं उसमें आपको ये कंडीशंस का बहुत ज़्यादा यूज़ करना पड़ता है। तो आप शॉर्टकट के चक्कर में आ, समझ लें उन उसको भी और इसको भी, लेकिन आप बिल्कुल शॉर्टकट में ना रहें क्योंकि जब आप इसको यूज़ करने की ज़रूरत पड़ेगी तो आप इसे यूज़ नहीं कर पाओगे, इसलिए ये वाला तरीका सीखना भी ज़रूरी है। तो दोनों तरीके से आप बना सकते हो, कोई बाउंडेशन नहीं है, ठीक है, चाहे आप वैसे बनाओ चाहे आप ऐसे बनाओ, लेकिन आपको दोनों सिचुएशन पता होनी चाहिए कि ऐसा क्यों हुआ और वैसा क्यों हुआ। तो इस तरीके से हमने अपना तीसरा क्वेश्चन कंप्लीट किया, even natural numbers between two and forty. तो दो से लेकर चालीस तक के सारे हमने इवन नंबर्स को डिस्प्ले करा दिया। तो समझ में आ चुका होगा आपको। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन के पास। तो क्वेश्चन नंबर फोर है program to print odd natural numbers between one to forty using for loop. अब की बार बोला है कि एक से लेकर चालीस तक के सारे ऑड नंबर डिस्प्ले कराने हैं। तो बहुत आसान है, हम लोगों को For Loop लगाना पड़ेगा, फॉर आई इन रेंज। तो अब की बार उसने बोला है कि आपको लूप चलाना है वन से लेकर फोर्टी तक, तो हम चलाएंगे वन कॉमा फोर्टी। तो एक से लेकर चालीस तक लूप चला दिया। जैसा कि आपको पता है कि आपको एक एक्स्ट्रा चलना पड़ता है, तो हम यहाँ पे एक चलिए फोर्टी रहने देते हैं, तो ये थर्टी नाइन तक चलेगा, क्योंकि वैसे भी एक से लेकर फोर्टी तक के सारे अगर ऑड देखें तो लास्ट जो ऑड पड़ेगा वो थर्टी नाइन पड़ेगा। तो इस तरीके से हमारा लूप कवर कर लेगा सारे एक से लेकर चालीस तक के ऑड नंबर्स को। अगर हमने फोर्टी वन कर दिया तो क्या हो जाएगा, तो फोर्टी वन को भी, लेकिन फोर्टी वन तक भी लूप नहीं चलेगा। अगर आप चाहो तो फोर्टी वन तक भी लूप चला सकते हो, क्योंकि फोर्टी वन के लिए लूप चल नहीं पाएगा क्योंकि ये वन वन इंक्रीज़ करता है, तो फोर्टी वन का नंबर नहीं आएगा, क्योंकि फोर्टी वन चलाओगे तो लूप फोर्टी तक ही चलेगा, एक कम चलता है इसलिए। चलिए, तो हमने एक से लेकर चालीस तक, क्योंकि क्वेश्चन में बोला था वन टू फोर्टी चलाना है, तो हमने उसके बेसिस पर वन टू फोर्टी चला दिया। अब उसने बोला है कि आपको एक से लेकर चालीस तक के सारे ऑड वैल्यूज़ को डिस्प्ले करना है। तो ऑड वैल्यूज़ कौन होती हैं? तो ऑड वैल्यूज़ वो होती हैं जो टू से डिविजिबल ना हो। तो एक तरीका ये भी है कि हमारा लूप वन से चल रहा है, अगर हम प्रिंट आई करेंगे तो अभी तो हमारा जो प्रोग्राम है वो एक से लेकर चालीस तक के सारे नेचुरल नंबर डिस्प्ले करेगा, क्योंकि बाई डिफ़ॉल्ट ये वन का इंक्रीमेंट करता है। तो one two three four five six इस तरीके से लूप चलेगा, तो प्रिंट आई सभी वैल्यू को डिस्प्ले कराएगा। तो अगर कुछ ऐसा हो जाए कि ये जो लूप का वेरिएबल है आई, इसके पास वन के बाद सीधा थ्री आए, फिर सीधा फाइव आए, फिर सीधा सेवन आए, फिर सीधा नाइन आए, तो हमारा काम आसान हो जाएगा। तो हमने देखा कि यहाँ पर भी जो गैपिंग है वो टू की है, वन के बाद थ्री चाहिए, फाइव चाहिए, सेवन चाहिए, नाइन चाहिए, इलेवन चाहिए। तो ऐसा करने के लिए हम यहाँ पर टू लिख देंगे, क्योंकि आपको पता होगा यहाँ पर स्टेप वैल्यू लिखते हैं। तो जब यहाँ पर टू लिखेंगे तो वो टू टू की गैपिंग के साथ चलने वाला है। तो आई की वैल्यू पहले वन होगी, फिर थ्री, फिर फाइव, फिर सेवन, फिर नाइन, और यही हमें चाहिए। तो हम इसको रन करा के देखेंगे और हम देखेंगे कि हमारा जो आउटपुट है वो आ चुका है one three five seven nine eleven इस तरीके से, और ये पूरा थर्टी नाइन तक इसने सारे ऑड नंबर्स को दे दिए। तो इस तरीके से हमारा प्रोग्राम का आउटपुट आ चुका है। ओके, हम दूसरा तरीका इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम इस तरीके से ना चला के कंडीशन लगा के करें तो हम वो भी कर सकते हैं। तो हमने लूप एक से लेकर चालीस तक ही चला दिया। उसके बाद हम यहाँ पर फॉर के अंदर एक कंडीशन लगा देंगे इफ़, और इसमें ऑड की कंडीशन लगा देंगे। तो ऑड क्या होते हैं, जो नंबर टू से कम्प्लीटली डिविजिबल नहीं होते हैं वो ऑड होते हैं। तो हम यहाँ पर लिख देंगे if I modulus two not equal zero, यानी कि जो टू से कम्प्लीटली डिविजिबल नहीं है तो उसका जो रिमाइंडर है वो ज़ीरो के बराबर नहीं आया होगा। तो अगर रिमाइंडर ज़ीरो आया होगा तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। अगर जो रिमाइंडर है वो ज़ीरो ना आके कुछ और आया होगा तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी। तो ये कंडीशन ट्रू भी तभी होनी चाहिए जब आई ऑड हो, जब आई इवन ना हो, ठीक है। तो हमने ये कंडीशन लगा दी, हम जैसे एंटर करेंगे तो इस इंडेंटेशन पे हमें प्रिंट आई लिखना पड़ेगा। तो हम इसको वापस ले आते हैं इस तरीके से। तो अब देखिए ज़रा ध्यान से, ये जो कंडीशन है वो तभी ट्रू होने वाली है जब एक ऐसा आई जो टू से डिवाइड ना हो, यानी कि वो ऑड होगा, और तब ये प्रिंट आई चल जाएगा और सारे ऑड को डिस्प्ले करेगा। तो लूप तो हर बार अंदर आएगा one two three four five six सभी नंबर के लिए, पर ये जो कंडीशन है वो हर बार ट्रू नहीं होगी, कभी होगी कभी नहीं होगी। तो जब भी होगी तो वो ऑड नंबर होगा और वो यहाँ से डिस्प्ले हो जाएगा, ठीक है। कभी-कभी कोई यहाँ पर ऑड की कंडीशन के लिए इस तरीके से लिखता है I modulus two equal equal one, तो ये भी सही है, ऑड के लिए इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, क्योंकि जब भी आप किसी भी नंबर को टू से डिवाइड करते हो तो उसका जो रिमाइंडर है वो वन ही आता है, अगर वो ऑड है तो। अगर वो इवन है तो रिमाइंडर ज़ीरो ही आएगा। तो रिमाइंडर हमेशा ज़ीरो या फिर वन मिलेगा अगर आप किसी भी नंबर को टू से डिवाइड करोगे। तो इसलिए हम लोग इवन में लिख देते हैं I modulus two equal equal zero और ऑड में लिख देते हैं I modulus two equal equal one. तो इस तरीके से हम कोई अगर इस तरीके से कंडीशन बना रहा है I modulus two equal equal one तो उसका भी सही है। अगर आपने बनाया है I modulus two not equal zero तब भी आपका सही है। ऑड के लिए दोनों कंडीशन ट्रू रहेंगी।
तो इस तरीके से हमने देखा कि एक से लेके चालीस तक के यहाँ पर ऑड आने वाले हैं। हम इसको भी रन करा के देख लेते हैं। तो हमने देखा कि यहाँ पर ये इस तरीका भी एक से लेके चालीस तक के सारे ऑड नंबर को डिस्प्ले करा पा रहा है। तो अगर आप चाहते हो कि ये सारे नंबर एक ही लाइन में प्रिंट हो तो आपको पता ही है, कॉमा लगा के एंड इक्वल इस तरीके से हम डाल देंगे, डबल कोट्स में स्पेस डाल देंगे, तो हम देखेंगे कि अब सारे जो आउटपुट हैं वो एक ही लाइन में प्रिंट होंगे। तो कुछ इस तरीके से इसने देखो वन से लेके थर्टी नाइन तक के सारे ऑड नंबर को डिस्प्ले करा दिया और लाइन चेंज नहीं करी क्योंकि हमने यहाँ पे एंड इक्वल का यूज़ किया है। तो कुछ इस तरीके से हमारा जो फोर्थ वाला क्वेश्चन है ये कंप्लीट हो गया। तो इस तरीके से हमने देखा कि हमारे जो चारों क्वेश्चंस हैं, चारों जो प्रोग्राम हैं, वो आपको अभी अच्छे तरीके से समझ में आ रहे होंगे कि किस तरीके से हम For Loop का यूज़ करके ये छोटे-छोटे प्रोग्राम्स को बना सकते हैं। क्योंकि अगर आपको छोटे-छोटे प्रोग्राम्स की अंडरस्टैंडिंग है तभी आप बड़े प्रोग्राम्स को बहुत ही आसानी से बना सकते हो। प्रोग्राम बहुत ईजी होते हैं, हमें उसकी लैंग्वेज को समझना होता है और जो हम सीखते हैं यानी कि जो कॉन्सेप्चुअल चीज़ें सीखते हैं जैसे कि फॉर वाइल, तो हमें इनके पर्पस को, इनकी इंपॉर्टेंस को समझना होता है और हाउ टू यूज़ इट, उनके सिंटेक्स को समझना होता है। इसके बाद ये सारे प्रोग्राम्स हमारे लिए बहुत आसान होते हैं। आपकी थिंकिंग प्रोसेस थोड़ी सी चेंज आपको करनी पड़ेगी प्रोग्राम के अकॉर्डिंग। तो जैसे आप मेरे वीडियोस देखते जाएंगे तो आपकी थिंकिंग प्रोसेस चेंज हो जाएगी और आपको समझ में आने लग जाएगा कि हम जब क्या लिखा होता है तो क्या करना चाहिए और कंडीशंस को कैसे बनाया जाए, कैसे उसको डील किया जाए। तो आप मेरे कंटिन्यूसली सारे वीडियोस देखते रहिए, आपको बहुत सारा बेनिफिट होने वाला है। जिन स्टूडेंट्स को ये डाउट रहता है कि हमसे Programming नहीं हो पाती है तो उनको Programming आने लगेगी, ये मेरा आपका चैलेंज है, ठीक है। तो आप बहुत कुछ सीखने वाले हो, आप मेरे सारे वीडियोस को इस तरीके से लगातार देखते रहो और आपका बहुत सारा बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप उसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।